हेलो साथियों, Exam Axis में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्त, वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि हम वीडियो में बात करने वाले हैं कि कभी-कभी बानवे वाला बच्चा पास होता है, पास हो जाता है, लेकिन तिरानवे वाला बच्चा फेल हो जाता है। ऐसा क्यों? जरा इस वीडियो में इत्मीनान से बने रहेगा, मज़ा आएगा, आपके लिए भी इम्पोर्टेंट है। दोस्त, मैं एक आपको बात बता दूं कि Jawahar Navodaya Vidyalaya का रिजल्ट, Jawahar Navodaya Vidyalaya का रिजल्ट एक स्टेट में, ठीक है, एक स्टेट में जितने डिस्ट्रिक्ट होते हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज इसकी कट ऑफ बनाई जाती हैं। अभी आपके सामने एक अफवाहें भी उड़ाई जाएगी कि इसका कट ऑफ ब्लॉक वाइज बनाया जाता है, लेकिन एक वीडियो में मैं बता चुका हूं कि कट ऑफ ब्लॉक वाइज नहीं बनाया जाता है, ठीक है। तो इसका देखिए, मान लीजिए कि मैं असम स्टेट का रहने वाला हूं, सपोज कीजिएगा, वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। मैं असम स्टेट का रहने वाला हूं, वहां पे मेरा 85 नंबर आया था तो मैं पास हो गया हूं, लेकिन मेरा यूपी स्टेट का हूं और मेरा 90 नंबर आएगा तभी मैं फेल हो सकता हूं, क्योंकि यहाँ पे इसका कट ऑफ क्या जाने वाला है और यहाँ पे इसका कट ऑफ क्या जाने वाला है, दोनों में दिल्ली आसमान का अंतर होता है, ठीक है। ऐसे होता है क्योंकि अलग-अलग स्टेट की अलग-अलग कट ऑफ जाती है। अब दूसरी बात, अब देखिए एक और संभावना बनती है, ऐसे बच्चे क्यों फेल होते हैं, क्योंकि इसका डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी अगर देखिए, मुझे नॉलेज है कि डिस्ट्रिक्ट में ब्लॉक पे कट ऑफ नहीं बनाई जाती है, लेकिन अगर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ब्लॉक वाइज कट ऑफ बनाई जाती है तो इस ब्लॉक में, इस ब्लॉक में ज़रा इत्मीनान सुनिएगा, इस ब्लॉक में 75 नंबर लाने वाला बच्चा भी पास हो सकता है, लेकिन इस ब्लॉक में 90 नंबर लाने वाला बच्चा भी फेल हो सकता है। तो यहाँ डिपेंड करता है कि यहाँ इसकी कट ऑफ कितनी हाई हो गई, इस पे डिपेंड करता है कि फाइटिंग कितनी है, मतलब कितने बच्चों ने यहाँ पे फॉर्म डाला, कितने यहाँ पे तेज है, कितने इंटेलिजेंट बच्चे हैं, तो यहाँ पे कट ऑफ अधिक चली गई और यहाँ पे कट ऑफ कम चली गई। तो एक डिस्ट्रिक्ट में अगर ब्लॉक वाइज कट ऑफ बनती है तो अलग-अलग कट ऑफ जारी होता है, वो ब्लॉक पे डिपेंड करता है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप हमारी बातों को समझ रहे होंगे और अच्छे से समझ रहे होंगे। चलते हैं दोस्त, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।